नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 5 जनवरी 2022 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जैसा कि पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है शाम की आपके सामने। हिमाचल कैबिनेट रात 10 बजे से रात्रि कर्फ्यू लगाने को मंजूरी। इंडोर कार्यक्रम में जो है सौ फीसदी क्षमता के साथ होंगे कार्यक्रम। तो मंत्रिमंडल की बैठक में प्रदेश में रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक रात्रि कर्फ्यू लगाने को जो है मंजूरी दी गई। इंडोर में जो है होने वाले शादी और अन्य कार्यक्रमों में भी सिर्फ पचास फीसदी लोग जो है शामिल हो पाएंगे। अगली न्यूज़ आपके सामने, बड़ा हादसा टला, अनियंत्रित होकर सड़क से नीचे लुढ़की बस, आधा हिस्सा हवा में लटका, बाल बाल बचे सताईस यात्री। तस्वीरें आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश के शिमला जिले के लोहरी सुन्नी मार्ग पर बुधवार दोपहर बड़ा हादसा टल गया। जानकारी के अनुसार हिमाचल पथ परिवहन निगम एचआरटीसी की बस अनियंत्रित होकर सड़क से नीचे खेत में लुढ़क गई। बस का आधा हिस्सा हवा में लटक गया। हादसे में सताईस सवारियां बाल बाल बची। तस्वीरें आप देख सकते हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने, कोविड टीकाकरण हिमाचल में 60 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को बूस्टर डोज लगाने का प्लान तैयार। तो स्वास्थ्य सचिव अमिताभ अवस्थी ने जिला उपायुक्तों और मुख्य चिकित्सा अधिकारियों के साथ वर्चुअल माध्यम से बैठक की। सूबे में जो है साठ साल से ज़्यादा उम्र के जो है लोगों का 10 जनवरी से बूस्टर डोज लगनी है। स्वास्थ्य विभाग के पास जो है बूस्टर डोज उपलब्ध हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने, स्कूल शिक्षा बोर्ड आठवीं, दसवीं और बारहवीं कक्षा की परीक्षा के लिए 20 दिसंबर तक आवेदन। तो प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश कुमार सोनी ने कहा कि सभी प्रकार के आवेदन केवल ऑनलाइन ही स्वीकृत किए जाएंगे। स्कूल शिक्षा बोर्ड की ओर से एनईपी 2020 को जो है लागू करने के फलस्वरूप केवल नियमित परीक्षाओं के परीक्षा प्रणाली में ही बदलाव हुए हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने, अवैध संबंध चिंतपूर्णी बस स्टैंड में सो रहे व्यक्ति की हत्या, पत्थर से किया वार। तो पुलिस छानबीन में सामने आया कि आरोपी ने उसकी पत्नी के साथ अवैध संबंध के चलते हैप्पी की हत्या की है। आरोपी की पत्नी भी चिंतपूर्णी में साफ सफाई का काम जो है करती है।
अगली न्यूज़ आपके सामने, निदेशक मंडल की बैठक में फैसला, बिजली बोर्ड में भरे जाएँगे एक हज़ार से अधिक नए पद। अगली न्यूज़ आपके सामने शिमला से कि आय से अधिक संपत्ति मामले में एसपी रैंक के अधिकारी के खिलाफ जो है जाँच शुरू। अगली न्यूज़ आपके सामने, फर्जी डिग्री मामला, राजकुमार राणा की पत्नी और बेटी भगोड़े घोषित। तो मानव भारती विश्वविद्यालय एमबीयू ट्रस्ट के मुख्य ट्रस्टी एवं संचालक राजकुमार राणा की पत्नी अशोनी कंवर व उसकी बेटी आयना राणा को अदालत ने भगोड़ा घोषित कर दिया है। निजी विश्वविद्यालय से लाखों फर्जी डिग्री बेचने के रैकेट की जाँच स्टेट सीआईडी और हिमाचल प्रदेश पुलिस की संयुक्त एसआईटी कर रही है। अगली न्यूज़ आपके सामने, क्रिकेट धर्मशाला में भारत श्रीलंका टी ट्वेंटी मैच की तैयारियाँ शुरू, पवेलियन साइड से स्टेडियम बंद। अगली न्यूज़ आपके सामने, दो गौशालाएँ राख भयंकर लपटों से दो परिवारों को भारी नुकसान। तो दाड़ला घाट की ग्राम पंचायत रोड़ी के डुगली गाँव में दो मवेशी खाने आग में जलकर बुरी तरह तबाह हो गए। मंगलवार को सायंकाल संतराम व रोशन लाल की गौशालाएँ धो धो कर जलकर राख जो है हो गई। गनीमत यह रही कि उनके अंदर बंधे पशुओं को समय से पहले बाहर निकाल लिया, लेकिन गौशालाओं में रखे सामान तथा साथ लगते स्टोर में रखे अनाज का काफ़ी नुकसान जो है हो गया। तस्वीरें आप देख सकते हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने, पहाड़ों पर जमकर बर्फबारी, मैदानों में बारिश का दौर जारी, बढ़ी ठंड। अगली न्यूज़ आपके सामने, नालागढ़ में दिन दिहाड़े चली तलवारें, नकाबपोश हमलावरों ने किया बुटीक संचालक पर हमला। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं, हिमाचल प्रदेश के नालागढ़ में दिन दहाड़े चली तलवारें, नकाबपोश हमलावरों ने जो है बुटीक संचालक पर हमला। औद्योगिक कस्बे नालागढ़ में तेजधार हथियारों से लैस नकाबपोश हमलावरों ने एक बुटीक की दुकान पर हमला कर दिया। इस हमले में बुटीक संचालक और उसके कर्मचारी को जो है चोटें आई है। हमलावरों ने जो है बुटीक में भी जमकर तोड़फोड़ की और सामान को नुकसान पहुंचाया है। अगली न्यूज़ आपके सामने, ट्रक की टक्कर से स्कूटी सवार की मौत। तो देहरा से न्यूज़ है कि मंगलवार देर शाम को रानीताल मुबारकपुर राष्ट्रीय उच्च मार्ग पर लोअर सुनेहत के पास एक सड़क हादसे में स्कूटी सवार बुजुर्ग व्यक्ति की मौत हो गई। अगली न्यूज़ आपके सामने, ग्यारह बोतल देसी शराब बरामद की। तस्वीरें आप देख सकते हैं देहरा से न्यूज़ है कि पुलिस थाना देहरा के तहत अपर बढ़ल में जो है देहरा पुलिस ने एक व्यक्ति से ग्यारह बोतल देसी शराब जो है बरामद की है। अगली न्यूज़ आपके सामने, देहरा पुलिस ने चौतालीस दशमलव अट्ठाईस ग्राम चरस पकड़ी। तो देहरा पुलिस ने मंगलवार देर शाम को रानीताल मुबारक राष्ट्रीय उच्च मार्ग पर खबली दोसड़का के पीछे वर्षा शालिका के पास एक व्यक्ति के पास से जो है चौतालीस दशमलव अट्ठाईस ग्राम चरस बरामद की है। पुलिस ने गश्त के दौरान उक्त व्यक्ति की तलाशी ली तो उसके पास से जो है चौतालीस दशमलव अट्ठाईस ग्राम चरस बरामद हुई है। तो दोस्तों ये थी आज पाँच जनवरी 2022 की हिमाचल प्रदेश की जो है शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all H P notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके।
धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।